हेलो दोस्तों, मैं वैशाली लोधी और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel free education पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम करंट अफेयर्स के एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं, जिसका नाम है सम्मेलन 2022। तो दोस्तों, शिखर सम्मेलन 2022 से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को मैंने इस वीडियो लेक्चर में कवर किया है और सभी क्वेश्चन को हम डिस्कस करने वाले हैं डिटेल में विद एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में। दोस्तों, सभी क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद ही महत्वपूर्ण है। इस टॉपिक से एक क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जाता है, तो अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये जो वीडियो है ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है और इस टॉपिक से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा ही जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो को बिना स्किप करे हमारे साथ अंत तक बने रहिए। सभी क्वेश्चन को मेरे साथ में ही आप याद करते चलें, चाहे तो अपनी नोटबुक लेकर इन्हें नोट डाउन भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर पहला हमारा क्वेश्चन है, नाटो शिखर सम्मेलन 2022 कहाँ आयोजित होगा? तो नाटो शिखर सम्मेलन 2022 जो है ये आयोजित किया जाएगा स्पेन के मैड्रिड में। ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों, अब बात हुई है नाटो शिखर सम्मेलन की, तो इससे जुड़े हुए सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम यहाँ पर कवर करेंगे। तो नाटो शिखर सम्मेलन 2022 में जो होने वाला है ये इसकी बत्तीसवीं बैठक होगी, बत्तीसवां संस्करण यानी कि एडिशन होने वाला है। इसका आयोजन कहाँ पर होगा? तो स्पेन की राजधानी मैड्रिड में होगा। और कब होगा? तो 29 और 30 जून को इसका जो आयोजन है ये स्पेन की राजधानी मैड्रिड में किया जाएगा। बात करते हैं इससे प्रीवियस एडिशन की, तो इससे प्रीवियस जो एडिशन था ये 2021 में हुआ। कौन सा एडिशन था? तो थर्टी फर्स्ट यानी इकतीसवां संस्करण था। और कहाँ पर हुआ? तो बेल्जियम ब्रसेल्स में इसका आयोजन किया गया। अब बात कर लेते हैं आने वाले एडिशन की, तो आने वाला जो एडिशन है 2023 में होने वाला है। कौन सा एडिशन होगा? तो 33 यानी कि तैंतीसवां संस्करण होने वाला है। और कहाँ पर इसका आयोजन किया जाएगा? तो लिथुआनिया विल्नियस में इसका आयोजन किया जाने वाला है। अब बात हुई है यहाँ पर नाटो की, तो नाटो से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो कि आपके एग्जाम में सीधे पूछे जाते हैं और आपको एक नंबर देकर चले जाते हैं। तो इसका फुल फॉर्म होता है North Atlantic Treaty Organisation, Hindi में इसको हम कहते हैं उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन। इसकी स्थापना कब की गई? तो 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को इसकी स्थापना की गई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? तो बेल्जियम ब्रसेल्स में इसका मुख्यालय है। और वर्तमान में महासचिव कौन है? तो जेम्स स्टोल्टनबर्ग जो है ये वर्तमान में नाटो के महासचिव हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, ब्रिक्स सम्मेलन 2022 की अध्यक्षता किस देश द्वारा की जाएगी? तो ब्रिक्स सम्मेलन 2022 जो है ये कब होने वाला है? तो ये 24 जून को होने वाला है। और इसकी अध्यक्षता किस देश द्वारा की जाएगी? तो ये की जाएगी चीन देश के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बात हुई है ब्रिक्स की, तो इससे जुड़े हुए सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम कवर करेंगे और बाद में जानेंगे कि ब्रिक्स है क्या। तो ब्रिक्स सम्मेलन 2022 में जो होने वाला है ये चौदहवां संस्करण होगा इसका, और कहाँ पर होगा? तो चीन देश में इसका आयोजन होने वाला है। प्रीवियस एडिशन की बात कर लेते हैं तो 2021 में हुआ तेरहवां संस्करण था और कहाँ पर इसका आयोजन किया गया? तो हमारे देश भारत में इसका आयोजन किया गया था। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपके एग्जाम में पूछा ही जाएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि प्रीवियस एडिशन जो है ये हमारे भारत में आयोजित किया गया था। और कौन सा संस्करण था इसका? तो तेरहवां संस्करण था। क्योंकि अभी जो हाल फिलहाल एग्जाम हो रहे हैं उनमें 2021 21 का करंट अफेयर पूछा जा रहा है। तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद ही महत्वपूर्ण है। अब बात हुई है ब्रिक्स की, तो ब्रिक्स क्या है? तो ये दुनिया की पांच अग्रणी उभरती हुई अर्थव्यवस्थाओं का समूह है। इसमें कौन-कौन से देश शामिल हैं? तो ब्राजील, रूस, इंडिया, चीन और साउथ अफ्रीका, ये जो पांच देश हैं ये ब्रिक्स में शामिल हैं। इसकी स्थापना कब की गई थी? तो वर्ष 2006 में की गई थी। और साउथ अफ्रीका जो है दोस्तों ये 2010 में जुड़ा था, तब इसका नाम ब्रिक्स हो गया था। इससे पहले जो चार देश हैं ये शामिल थे और इसका नाम जो था ये ब्रिक था। अब मैं आपको यहाँ पर एक फैक्ट बताने वाली हूँ जो कि आप के लिए एक बहुत ही बड़ी ट्रिक साबित होने वाली है। तो इसके जो सम्मेलन है ये इसके नाम के आधार पर आयोजित किए जाते हैं। कैसे इसकी अध्यक्षता दी जाती है मैं ये आपको बता देती हूँ। तो इस सबसे पहले जो अध्यक्षता है ये ब्राजील को, दूसरे नंबर पर रशिया को, तीसरे नंबर पर इंडिया को, चौथे नंबर पर चीन को और पांचवें नंबर पर साउथ अफ्रीका को। सीक्वेंस में वन बाय वन करके इसकी जो अध्यक्षता है ये दी जाती है। तेरहवें संस्करण जैसे मैंने आपको बताया ये हमारे देश इंडिया में हुआ था। चौदहवां संस्करण जो होने वाला है ये कहाँ पर होने वाला है? तो ये चीन देश में आयोजित होने वाला है। इसके बाद वाला जो एडिशन होगा यानी कि पंद्रहवां एडिशन होगा, पंद्रहवां संस्करण होगा, ये कहाँ पर आयोजित होगा? तो इसको साउथ अफ्रीका में आयोजित किया जाएगा और उसके बाद जो अध्यक्षता है ये वापस ब्राजील के लिए दे दी जाएगी। तो आप बहुत ही आसानी से इन सभी को देख सकते हैं। आने वाले 10 साल तक के एडिशन को आप यहाँ पर फाइंड कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, आप सभी के लिए एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है। गुड न्यूज़ ये है कि हमारे चैनल की करंट अफेयर्स की जो अपडेटेड ई बुक है ये ई बुक लॉन्च हो चुकी है और जिस प्रकार से मैं आपको टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स ये पढ़ा रही हूँ, शिखर सम्मेलन 2022 जो है इसी प्रकार से टॉपिक वाइज उसमें 45 प्लस टॉपिक दिए हुए हैं। टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स की अगर हम बात करते हैं, डिटेल एमसीक्यू आपको वहां पर 1100 प्लस दिए हुए हैं। तो इस प्रकार टोटल जो एमसीक्यू है ये आपके लगभग 5000 से ज़्यादा एमसीक्यू हो जाने वाले हैं। एक ही बुक में आपको इतने सारे एमसीक्यू जो हैं ये प्रोवाइड किए गए हैं। और दोस्तों इस ई बुक की जो लिंक है ये आपको कहाँ पर मिल जाएगी, तो ये आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ये बुक जो है ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और यहाँ पर नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस देश की अध्यक्षता में शंघाई सहयोग संगठन जिसको एससीओ कहा जाता है शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन किया जाएगा। तो शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन 2022 का जो आयोजन है ये किया जाना है उज्बेकिस्तान देश में। ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम यहाँ पर कवर कर लेंगे। शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन 2022 का जो आयोजन है ये कब होगा? तो सितंबर 2022 में उज्बेकिस्तान देश में इसका आयोजन किया जाएगा। कौन सा संस्करण होने वाला है? तो 22वां संस्करण होगा। और बात करते हैं 21वें संस्करण की, तो इसका जो आयोजन है 2021 में किया गया था और कहां पर? तो तजाकिस्तान देश में इसका आयोजन किया गया था। अब बात हुई है एससीओ की, तो इसका फुल फॉर्म होता है शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, हिंदी में इसको हम कहते हैं शंघाई सहयोग संगठन।
इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना यानी कि जो एस्टेब्लिशमेंट है ये 2001 में हुई थी। मुख्यालय यानी कि जो हेडक्वार्टर है ये कहाँ पर है? तो ये बीजिंग चीन में इसका मुख्यालय है। और इसके वर्तमान में महासचिव कौन है? तो झांग मिंग जो है ये एससीओ के वर्तमान में महासचिव हैं। बात करते हैं इसके सदस्य देश की, तो इसके स्थायी सदस्य देश कितने हैं? तो ये नौ हैं। कौन कौन से हैं? चीन, रूस, तजाकिस्तान, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान। भारत इसका जो सदस्य है ये 2017 में बना और इसी के साथ में जो पाकिस्तान है ये भी 2017 में इसका सदस्य देश बन गया था। और सबसे अंतिम सदस्य देश कौन सा है इसका स्थायी? तो ये ईरान देश बना है और कब बना है? तो 2021 में बना है। ये फैक्ट आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना ने राष्ट्रीय स्तर पर रसद लॉजिस्टिक संगोष्ठी जिसका नाम है लॉजिसेम वायु 2022 का आयोजन कहाँ किया है? तो ये जो संगोष्ठी है जिसका नाम है लॉजिसेम वायु 2022, इसका आयोजन किया गया है नई दिल्ली भारत में। तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये जो क्वेश्चन है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और ये जो संगोष्ठी है इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो हमारी भारतीय वायुसेना के प्रमुख हैं air chief marshal B R Chaudhari, उनके द्वारा इस संगोष्ठी का उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, 18वां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो जी ट्वेंटी का जो 18वां संस्करण है, 18वां एडिशन है, इसका आयोजन 2023 में होने वाला है और किस देश द्वारा इसकी अध्यक्षता की जाएगी? तो ये की जाएगी हमारे देश भारत के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये जो क्वेश्चन है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इस क्वेश्चन से जुड़े हुए सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम यहाँ पर कवर करेंगे। तो सोलहवां संस्करण जो था ये कहाँ पर हुआ? तो इटली देश में 2021 में हुआ। 2022 में जो संस्करण होने वाला है ये इंडोनेशिया देश में आयोजित किया जाएगा और आने वाला जो एडिशन है 2023 में होगा और कहाँ पर होगा? तो हमारे देश भारत में इसका आयोजन किया जाएगा। अब बात हुई है जी ट्वेंटी की, तो इसका फुल फॉर्म होता है ग्रुप ऑफ ट्वेंटी। जो जी ट्वेंटी है इसमें उन्नीस देश हैं और इसी के साथ में यूरोपीय यूनियन जो है ये इसका संघ है, इसका समूह है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 26 सितंबर 1999 को इसकी स्थापना की गई थी और भारत जो है ये जी ट्वेंटी का हिस्सा है। जी ट्वेंटी का अगर बात करते हैं, इसका पहला सम्मेलन कहाँ पर हुआ था? तो अमेरिका देश में 2008 में इसका जो पहला सम्मेलन है ये आयोजित किया गया था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अड़तालीसवें जी सेवन शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? तो अड़तालीसवां जी सेवन शिखर सम्मेलन जो है इसकी अध्यक्षता है ये की जाएगी जर्मनी देश के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन और जी सेवन शिखर सम्मेलन जो है इनसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, इनको आप खास तौर पर बहुत ही अच्छे से याद कर लीजिएगा। अब इससे जुड़े हुए इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम यहाँ पर कवर करेंगे। तो इसकी जो अध्यक्षता जो है ये जर्मनी के चांसलर है ओलाफ स्कोल्जे, इनके द्वारा की जाएगी। आयोजन कब होने वाला है? तो 26 से 28 जून 2022 को इसका जो आयोजन है ये जर्मनी के बवेरियन अल्प्स में होने वाला है।
और इससे प्रीवियस एडिशन की बात करते हैं, सैंतालीसवां संस्करण जो था ये 2021 में हुआ और कहाँ पर यूके कॉर्नवाल में इसका आयोजन किया गया। आने वाले जो एडिशन है ये 2023 में होगा और कहाँ पर इसकी अध्यक्षता की जाएगी, किस देश के द्वारा, तो ये की जाएगी जापान देश के द्वारा। अब बात हुई है दोस्तों जी सेवन की, तो जी सेवन जो है इसका फुल फॉर्म होता है group of seven. G seven जो है ये दुनिया की सात बड़ी विकसित अर्थव्यवस्थाओं वाले देशों का समूह है। इसकी स्थापना की गई थी 1975 में। और दोस्तों जी सेवन जो है ये पहले जी सिक्स के रूप में जाना जाता था और 1976 में जो कनाडा है ये इसमें शामिल हो गया और इसके बाद जी सिक्स को जी सेवन के रूप में जाना जाने लगा। अंतिम सदस्य कौन सा है, तो ये कनाडा देश है। और बात करते हैं जी सेवन के सदस्य देश की, सभी सातों सदस्य देश कौन कौन से हैं, तो पहले नंबर पर फ्रांस है, दूसरे नंबर पर जर्मनी है, तीसरे नंबर पर इटली है, यूनाइटेड किंगडम, जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका और सातवां देश कौन सा शामिल हुआ था, तो ये कनाडा देश शामिल हुआ है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में चतुर्भुज सुरक्षा संवाद क्वाड लीडर शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ किया गया था? तो क्वाड लीडर समिट 2022 जो हुई है इसका आयोजन किया गया था टोक्यो जापान में। ऑप्शन नंबर बी जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसका आयोजन कब किया गया, तो इसका जो आयोजन है 24 मई 2022 को टोक्यो जापान में हुआ है। अगर बात करते हैं सम्मेलन की, इस सम्मेलन में किसने हिस्सा लिया है, तो क्वाड देशों के जितने भी नेता हैं इन्होंने इस सम्मेलन में भाग लिया है। किस किसने लिया, तो भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, अमेरिका के राष्ट्रपति हैं जो बाइडेन, जापान के पीएम कौन है, तो ये फूमियो किशिदा हैं। और अभी हाल ही में नवनिर्वाचित हैं ऑस्ट्रेलिया के पीएम जिनका नाम है एंटनी अल्बानीज, इन्होंने इस शिखर सम्मेलन में भाग लिया है। और ये जो शिखर सम्मेलन है ये दूसरा इन पर्सन क्वाड समिट है। अब बात करते हैं क्वाड की, क्वाड है क्या, तो क्वाड का फुल फॉर्म होता है क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग। इसके सदस्य देश कितने हैं, तो चार हैं। कौन कौन से हैं, तो भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया जो है इनके बीच में अनौपचारिक रणनीतिक वार्ता का मंच है क्वाड। और इसके सदस्य देश कितने हैं, तो ये इनकी संख्या चार है। क्वाड का उद्देश्य क्या है, तो हिंद प्रशांत क्षेत्र में चीन के आक्रामक व्यवहार जो है इसका मुकाबला करना, ये क्वाड का उद्देश्य है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में क्वाड समूह के विदेश मंत्रियों की चौथी बैठक का आयोजन कहां पर किया? तो दोस्तों इन दोनों क्वेश्चन में आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। प्रीवियस क्वेश्चन में हमने लीडर्स की बात की थी, क्वाड लीडर शिखर सम्मेलन की, और इस क्वेश्चन में हम बात कर रहे हैं क्वाड समूह के विदेश मंत्रियों की चौथी बैठक। तो इसका जो आयोजन है ये ऑस्ट्रेलिया मेलबर्न में किया गया। ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन से जुड़े हुए सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम यहाँ पर कवर करेंगे। तो क्वाड समूह के विदेश मंत्रियों की चौथी बैठक का जो आयोजन है ये ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में आयोजित किया गया है। और इस बैठक में भारत की ओर से अध्यक्षता किसने की? तो दोस्तों ये विदेश मंत्रियों की बैठक थी और हमारे देश के विदेश मंत्री कौन है? तो ये एस जयशंकर हैं। तो इनके द्वारा भारत की ओर से अध्यक्षता की गई। और दोस्तों इस बैठक में यूक्रेन को लेकर रूस और उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन जो है नाटो, इसके देशों के बीच में बढ़ते तनाव, अफगान संकट, भारत प्रशांत क्षेत्र में चीन द्वारा जो अतिक्रमण है, इसकी बढ़ती चिंताओं के बीच में ये जो आयोजन है ये आयोजित किया गया था, इस पर चर्चा की गई थी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में 2022 में सार्क सम्मेलन के कौन से संस्करण का आयोजन किया जाएगा? तो 2022 में जो सार्क सम्मेलन होने वाला है ये इसका 20वां संस्करण होगा। ऑप्शन नंबर बी जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बात हुई है सार्क सम्मेलन की, तो इस क्वेश्चन से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम यहाँ पर कवर करेंगे। तो सार्क सम्मेलन का जो 18वां संस्करण है इसका आयोजन कहाँ पर हुआ था? तो नेपाल में हुआ। 19वें संस्करण की बात करते हैं तो इसका जो आयोजन है ये कहाँ पर हुआ? तो दोस्तों ये जो आयोजन था होने वाला था, लेकिन कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन जो है इसके कारण इसका आयोजन रद्द कर दिया गया था। और 19वें संस्करण के बाद जो 20वां संस्करण है इसका आयोजन कहाँ पर होने वाला है? तो इसका जो आयोजन है ये पाकिस्तान देश में किया जाएगा। अब बात हुई है सार्क की, तो इसका फुल फॉर्म होता है South Asian Association for Regional Cooperation. Hindi में इसको हम कहते हैं दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। इसकी स्थापना कब हुई? तो 1985 में इसकी स्थापना हुई। मुख्यालय जो है ये नेपाल की राजधानी काठमांडू में है। और वर्तमान में इसके सदस्य देशों की बात करते हैं तो इसके सदस्य देश कितने हैं, इनकी संख्या कितनी है? 8 है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, पांचवा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया गया? तो बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन 2022 का जो था ये इसका कौन सा एडिशन था? तो पांचवा संस्करण था। और इसका आयोजन कहां पर किया गया? तो ये किया गया है श्रीलंका देश में। ऑप्शन नंबर बी जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बात हुई है बिम्स्टेक की, तो इससे कुछ क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। बिम्स्टेक इसका फुल फॉर्म होता है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. इसको हिंदी में हम कहते हैं बंगाल की खाड़ी बहुक्षेत्रीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग उपक्रम। बिम्स्टेक जो है ये बंगाल की खाड़ी से तटवर्ती या समीपी देशों का एक अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहयोग संगठन है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ सत्तानवे में हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका जो हेड क्वार्टर है ये बांग्लादेश के ढाका में है। और दोस्तों इसके सदस्य देशों की बात करते हैं तो सात इसके सदस्य देश हैं। कौन कौन से हैं? तो बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल, श्रीलंका, म्यांमार और थाईलैंड जो है ये इसके सदस्य देश हैं बिम्स्टेक के। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कॉप 27 जलवायु शिखर सम्मेलन की मेजबानी किस देश द्वारा की गई? तो कॉप 27 जलवायु शिखर सम्मेलन जो हुआ है इसकी मेजबानी दी गई है मिस्र देश के लिए। ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसका आयोजन कब किया गया था? तो वर्ष 2022 में ही इसका आयोजन किया गया है। इस क्वेश्चन से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम यहाँ पर कवर करेंगे। तो वर्ष 2022 में कॉप 27 जलवायु शिखर सम्मेलन की जो मेजबानी है ये किस देश को दी गई? तो ये मिस्र देश के लिए दी गई। आने वाला जो शिखर सम्मेलन है 2023 में होने वाला है कॉप 28, इसकी मेजबानी किस देश को दी गई है? तो ये संयुक्त अरब अमीरात के लिए दी गई है। और अब इससे बात कर लेते हैं प्रीवियस एडिशन की, तो कॉप 26 शिखर सम्मेलन जो था इसकी मेजबानी दी गई थी ग्लासगो देश के लिए। ये सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद ही महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, इकतालीसवें आसियान शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो जो इकतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन होने वाला है 2022 में इसका जो आयोजन है ये किया जाएगा कंबोडिया देश में। ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए इस क्वेश्चन से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम यहाँ पर कवर करेंगे जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों इसके जो आयोजन है ये कैसे किए जाते हैं, तो एक वर्ष में इसके दो सम्मेलन आयोजित किए जाते हैं और एक ही देश में इनका जो आयोजन है ये किया जाता है दोनों शिखर सम्मेलन का। जैसे कि आप देख सकते हैं अड़तालीसवें आसियान शिखर सम्मेलन और उनतालीसवें आसियान शिखर सम्मेलन का जो आयोजन है ये 2021 में किया गया और कहाँ पर किया गया, तो ब्रुनेई की कैपिटल है बंदर सेरी बेगवान, यहाँ पर इन दोनों शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। अब आने वाला जो शिखर सम्मेलन है इकतालीसवां और जो हो चुका है चालीसवां, तो चालीसवें आसियान शिखर सम्मेलन और इकतालीसवें आसियान शिखर सम्मेलन का जो आयोजन है ये 2022 में होगा। इसको आप सुधार लीजिए, 2021 लिखा था तो 2022 में होने वाला है और कहाँ पर होगा, तो कंबोडिया देश में इनका आयोजन किया जाएगा। अब बात हुई है एशियन की, तो यहाँ पर आसियान का फुल फॉर्म हम जान लेते हैं। तो ये होता है association of South East Asian nation, Hindi में इसको हम कहते हैं दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्र संघ। इसका गठन कब हुआ था, तो 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को हुआ था। सचिवालय कहाँ पर है, तो इंडोनेशिया जकार्ता में इसका सचिवालय है। वर्तमान में महासचिव कौन है, तो लिम जोक होई जो है ये वर्तमान में इसके महासचिव हैं। और सदस्य देश की बात करते हैं तो इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड जो है ये इसके स्थापना सदस्य देश हैं। और बाद में ये जो पांच देश और हैं, ब्रुनेई, वियतनाम, लाओस, म्यांमार और कंबोडिया, इनको भी इसमें शामिल किया गया था। तो इस प्रकार से अगर हम सदस्य देश की बात करते हैं तो वर्तमान में इसके सदस्य देशों की जो संख्या है ये दस हो चुकी है। और अगर इसके इसके स्थायी या फिर स्थापना सदस्य की बात करते हैं तो इनकी संख्या कितनी थी, तो ये पांच है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, महासागरों को संरक्षित करने के लिए वन ओशन शिखर सम्मेलन 2022 की अध्यक्षता किस देश ने की है? तो वन ओशन शिखर सम्मेलन 2022 की जो अध्यक्षता है ये की गई फ्रांस देश के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में दूसरा भारत ऑस्ट्रेलिया वर्चुअल शिखर सम्मेलन कब आयोजित हुआ? तो भारत ऑस्ट्रेलियाई वर्चुअल शिखर सम्मेलन जो है दूसरा जो इसका एडिशन है ये कब आयोजित हुआ, तो ये 21 मार्च 2022 को हुआ है। ऑप्शन नंबर बी जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम यहाँ पर कवर करेंगे। तो 21 मार्च 2022 को दूसरा भारत ऑस्ट्रेलियाई वर्चुअल शिखर सम्मेलन जो है इसका आयोजन 2022 में किया गया। और इन दोनों देशों के प्रधानमंत्री कौन कौन हैं, तो हमारे भारत देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं और ऑस्ट्रेलिया देश के प्रधानमंत्री हैं स्कॉट मॉरिसन। इन्होंने इस शिखर सम्मेलन में भाग लिया था। ये जो शिखर सम्मेलन है इसके दौरान दोनों नेताओं ने आपसी बहुआयामी संबंध जो है इनकी समीक्षा की है और उन्होंने क्षेत्रीय एवं वैश्विक विकास के बारे में विचारों को आदान प्रदान भी किया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, उन्नीस मार्च दो को चौदहवां भारत जापान वार्षिक शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो दोस्तों इसका जो आयोजन है ये किया गया है नई दिल्ली भारत में। ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम यहाँ पर कवर करेंगे। तो 19 मार्च 2022 को चौदहवां भारत जापान वार्षिक शिखर सम्मेलन जो है ये नई दिल्ली में आयोजित किया गया और इसमें हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने और जापान देश के प्रधानमंत्री हैं किशिदा फूमियो, इन्होंने भाग लिया है। और इस सम्मेलन में भाग लेने के लिए जापान के जो प्रधानमंत्री हैं ये भारत की आधिकारिक यात्रा पर भी रहे हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में स्मार्ट सिटी स्मार्ट शहरीकरण सम्मेलन 2022 कहाँ आयोजित किया गया है? तो स्मार्ट सिटी स्मार्ट शहरीकरण सम्मेलन 2022 का जो आयोजन है ये किया गया सूरत गुजरात में। ऑप्शन नंबर बी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस सम्मेलन का आयोजन कब से कब तक किया गया था? तो 18 से लेकर 20 अप्रैल 2022 तक इसका जो आयोजन है ये सूरत गुजरात में किया गया है। ये क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वैश्विक समुद्री सम्मेलन एवं प्रदर्शनी ओशियन 2022 कहाँ संपन्न हुआ है? तो वैश्विक समुद्री सम्मेलन एवं प्रदर्शनी है ओशन 2022 और इसका जो आयोजन है ये चेन्नई में किया गया है। ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वैश्विक छात्र समुदाय को भारत में उच्च शिक्षा प्राप्त कराने के लिए स्टडी इन इंडिया SII सम्मेलन 2022 का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो ये जो सम्मेलन है स्टडी इन इंडिया 2022 में ये इसका जो आयोजन है ये किया गया है ढाका बांग्लादेश में। ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम यहाँ पर कवर करेंगे। तो बांग्लादेश की राजधानी है ढाका और यहाँ पर दो दिवसीय स्टडी इन इंडिया सम्मेलन 2022 का जो उद्घाटन है ये किया गया। और ये जो परियोजना है ये क्या है? तो इस परियोजना में शिक्षा मंत्रालय द्वारा 2018 में इसको शुरू किया गया था और इसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय छात्रों को भारत में उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए प्रोत्साहित करना है। अब बात हुई है दोस्तों यहाँ पर बांग्लादेश की, तो बांग्लादेश की राजधानी ढाका है, यहाँ की करेंसी टका है, प्रधानमंत्री कौन तो है? तो ये शेख हसीना है और वर्तमान में राष्ट्रपति जो है ये अब्दुल हामिद हैं। चलिए बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और यहाँ पर नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, विश्व व्यापार संगठन WTO जिसको हम कहते हैं, इसके बारहवें मंत्री स्तरीय सम्मेलन का आयोजन कहां पर आयोजित हुआ है? तो बारहवीं मंत्री स्तरीय सम्मेलन जो है इसका आयोजन जो है ये किया गया है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, चौंतीसवें एपेक शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो चौंतीसवें एपेक शिखर सम्मेलन 2022 का जो आयोजन है ये किया गया है थाईलैंड में। ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन से जुड़े हुए सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम यहाँ पर कवर करेंगे। तो दोस्तों अभी हमने यहाँ पर क्वेश्चन में बात की है चौंतीसवें एपेक शिखर सम्मेलन 2022 की, तो इसका जो आयोजन है ये थाईलैंड में किया जाएगा।
बात करते हैं पैंतीसवें की, तो आने वाला जो एडिशन है इसका आयोजन जो है ये यूनाइटेड स्टेट में किया जाएगा। प्रीवियस वर्जन की बात कर लेते हैं तो 2021 में इसका जो आयोजन है ये न्यूजीलैंड देश में किया गया। अब यहाँ पर बात हुई है एपिक की, तो इसका फुल फॉर्म होता है Asia Pacific Economic Corporation, Hindi में इसको हम कहते हैं एशिया प्रशांत महासागरीय आर्थिक सहयोग संगठन। इसकी स्थापना हुई थी 1989 में। इसका मुख्यालय जो है ये सिंगापुर के क्वींस टाउन में है और इसके सदस्य देश कितने हैं तो इनकी संख्या 21 है और भारत जो है ये इसका सदस्य देश नहीं है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, पहले अतुलनीय भारत अंतर्राष्ट्रीय क्रूज सम्मेलन 2022 का जो आयोजन है ये कहां पर हुआ है? तो incredible India international crisis conference 2022 जो है इसका आयोजन है ये किया गया है मुंबई महाराष्ट्र में। इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस देश ने अंतर्राष्ट्रीय जल सप्ताह जल सम्मेलन 2022 की अध्यक्षता की है? तो international water week water conference जो है कन्वेंशन जो है इसकी अध्यक्षता की गई है सिंगापुर देश के द्वारा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वैश्विक आयुष निवेश एवं नवाचार शिखर सम्मेलन 2022 का उद्घाटन कहाँ किया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा अभी हाल ही में वैश्विक आयुष निवेश एवं नवाचार शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया गया है और कहाँ पर किया गया है? तो ये गुजरात के गांधीनगर में किया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत शिक्षा शिखर सम्मेलन 2022 की अध्यक्षता किसने की है? तो भारत शिखर सम्मेलन 2022 की जो अध्यक्षता है ये हमारे देश के केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान, इनके द्वारा इस सम्मेलन की अध्यक्षता की गई है। ये क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और नेक्स्ट एंड लास्ट आप सभी के लिए दोस्तों चैलेंजिंग क्वेश्चन है जिसका आंसर आप सभी को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देना है। और यहाँ पर क्वेश्चन है हमारा, लोसर त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये मेरी प्रीवियस वीडियो जो टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स की प्रीवियस वीडियो थी, भारत के पर्व त्योहार और मेले, इस टॉपिक पर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को पहले देख सकते हैं, बाद में इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आकर इस क्वेश्चन का जो आंसर है ये कमेंट करेंगे। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं आपको यहाँ पर याद दिलाना चाहती हूँ कि हमारे करंट अफेयर्स की जो ई बुक है इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और ये जो ई बुक है इसमें आपको 45 plus topic wise current affairs दिए गए हैं, साथ में 1100 डिटेल एमसीक्यू भी दिए गए हैं। तो इस प्रकार आपके जो टोटल एमसीक्यू है ये कितने हो जाने वाले हैं, तो 5000 से ज़्यादा आपको जो एमसीक्यू है ये एक ही बुक में प्रोवाइड किए जाएंगे। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो, मेरा पढ़ना समझ में आया तो प्लीज़ वीडियो को जल्दी से जल्दी लाइक कर दें, से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों भाई बहनों के साथ में। व्हाट्सएप, टेलीग्राम, फेसबुक पर आपके जितने भी एजुकेशन से रिलेटेड ग्रुप हों उन सभी में इस वीडियो को शेयर करें। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारे आने वाले वीडियोज़ की जो नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। दोस्तों मोर वीडियोज़ के लिए, इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट को भी विजिट करें। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।